क्या होगा यदि आईस वाले बोट को दुनिया के सबसे गरम जील में उतारा जाए उससे पहले उस आईस वाले बोट को ट्रक में लोड करके लाया जाता है उसके बाद धीरे धीरे जील में उतारा जाता है अब तक आप लोग 2000 लाइक का टार्गेट भी पूरा कर दिश बर फिले बोट से नॉर्मल बोट का पीछा किया जाता है लेकिन यह बहुत ही जादा धीरे चल रहा था जील का साइज बहुती बड़ा होनी की वजय से यह बोट यहाँ पर सर्वाइब नहीं कर पाता है और पूरी तरह से पिगल जाता है तुछ नया देखा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना